आज हम लोग बात करना लें रीडिंग कैमपेंग की एक्टिविटी सीड जो क्लासिक्स लेकर एड तक की है और यहाँ पर जो है आज की देड़ दी जिग गई है जो की है उन्तिस तीन दोजार बाई यहाँ आपको अपना नियम यहाँ अपनी टीचर का नियम लिखना है और यह जो संख्या है यहाँ 57 की चलिए दिया गया इसमें क्या दिया गया multiplication of fractions देखेश्चेंस का multiply कैसे करते है fractions have to multiply simply multiplication ठीक है आप जो fraction है उनको बहुत ही simply multiply कर सकते है कैसे fractions multiplication fraction multiply numerator with numerator denominator with denominator कहने का क्या मतलब है जो numerator है ठीक है मान लो एक आपको संख्या यहाँ पर दी गई है दो और एक तो दो और एक को multiply कर दो पांच और तीन इनको आपस मैं multiply कर दो और आंसर आपका आ जाएगा जैसे दो बटे 15 हो गया इसी तरीके से आप यहाँ पर कर दो सकते हैं नौस ओल्यू दा following को संख्या जैसे क्या दिया गया 7 अपॉन में 2 इन्टू क्या कर दें 3 कर दें और उपपर इन्टू क्या कर दें 5 यानि 35 अपॉन में क्या हो गया 6 हो गया इसका आंसर इसी तरीके से इसको जब करेंगे तो 11 इन्टू 2 कर देंगे उपर नीचे 5 इन्टू क्या कर देंगे 3 कर देंगे जो कितना हो जाएगा 22 अपॉन में 15 ठीक है चलिए आगे देखते हैं अगला कोसन क्या दिया गया यहाँ पर दिया गया है 1 इन्टू 1 अपॉन में 4 इन्टू 10 बराबर कितना हो गया 1 अपॉन में 40 चलिए आगे देखते हैं क्या दिया गया है आगे दिया गया है division of fraction fractions का division कैसे करते हैं when fraction divide slip flip fraction of right side division sign change multiply get answer कहने का क्या मतलब है जब भी कोई divide के लिए दिया गया हो तो सबसे पहले beach का sign change करो और इस तरफ का जो portion है ये वाला जो number इसको उल्टा करके लिख दो कहने का मतलब है 7 नीचे चला जाएगा 3 उपर चला जाएगा यहाँ multiply का sign हो जाएगा फिर normally हम इसको multiply कर लेंगे जैसे कि यहाँ पर आपको देखे दिया गया है जैसे क्या दिया गया है 12 upon में 5 हम क्या लेख सकते हैं into 3 upon 1 यानि कि 12 into 3 upon में 5 into 1 is equal to कितना हो जाएगर 36 upon में 5 इस इतरीके से इधर करें अगर 6 upon में 13 into 5 upon में 2 is equal to 6 into 5 upon में 13 into 2 कितना हो जाएगर 30 upon में 26 चलिए आगे देखते हैं क्या दिया गया आगे दिया गया है 8 upon में 5 into 9 upon में 5 is equal to क्या वा 8 into 9 upon में 5 into 5 बराबर क्या वा 72 upon 25 तो बिटा आगे आपकी वक्सीट क्या है यहीं समापत होती आपको वीडियो कैसे लगी कमेंट करकर बताना वीडियो लाइक करना चैनल सब्सक्राइब करना ज़्यादा से ज़्यादा कॉंटस में पास्पेट करना धन्यवाद वच्छो